अरे शो में आपका स्वागत है। नवीनतम विकास में बायर्न म्यूनिख ने थॉमस ट्यूशेल को बर्खास्त कर दिया है, लेकिन संघर्षरत प्रबंधक पर 12 सदस्यीय टीम के विभाजन के बीच उन्हें गर्मियों तक प्रभारी बने रहने दिया जाएगा। बायर्न की अग्रणी बायर्न लीवरकुसेन से तीन माइनस शून्य की हार, चैंपियंस लीग में लाजियो से एक माइनस शून्य की हार और रविवार को वीएफएल बोचुम से तीन माइनस दो की विनाशकारी हार के बाद से ट्यूशेल दबाव में थे। बिल्ड के अनुसार जर्मन दिग्गजों ने पिछले कुछ दिनों में ट्यूशेल के साथ बातचीत की और अभियान के अंत में उन्हें छोड़ने का निर्णय लिया। माना जाता है कि ट्यूशेल की बर्खास्तगी ने बायर्न टीम को विभाजित कर दिया है। कुछ खिलाड़ी इस फैसले से नाखुश हैं। बायर्न अब एक नए मैनेजर की तलाश कर रहा है और माना जा रहा है कि उसकी दिलचस्पी लिवरपूल के ज़ाबी अलोंसो में है।